नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग सेट नंबर 11। कितना देखेंगे? सेट नंबर 11। और दोस्तों ध्यान रखना, इससे पहले हम लोग एक से लेकर दस तक रिवीजन कर चुके हैं, ठीक है। अगर आप इसका रिवीजन नहीं किए हैं तो अलग प्लेलिस्ट बना दिए हैं, तो जाके फटाफट रिवीजन कर लीजिए। और दोस्तों ध्यान रखना, ये bihar ssc का आपका जो है एडुटेरिया प्रकाशन का सेट है, ठीक है। सबसे ज़्यादा दोस्तों ये रिजल्ट देने वाला बुक है, ध्यान रखना, इसलिए इस सेट को आप अच्छे से जरूर लगाना, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। और इससे पहले दोस्तों ध्यान रखना, हम लोग खान सर का पूरा सेट का रिवीजन कर चुके हैं bihar ssc का, उसके बाद ज्ञान बिंदु सर का भी कर चुके हैं और प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू का भी कर चुके हैं, ठीक है। इन सभी का दोस्तों अलग अलग आपका प्लेलिस्ट बना दिया, ठीक है। जिसने भी रिवीजन नहीं किया है जाके फटाफट रिवीजन कीजिए। और दोस्तों ध्यान रखना, अच्छा मौका है इस बार, ये दोस्तों वैकेंसी बार बार नहीं आएगा और ये मौका भी बार बार आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सीट लगा के स्कोर दोस्तों अच्छा खासा करके रिजल्ट लीजिए, ठीक है। ध्यान रखना इसको, इसलिए आपको बार बार बोल रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कीजिए। और इंटर स्तर पे दोस्तों आपको अच्छा मौका है ये वैकेंसी में नौकरी लेने का, ठीक है, अच्छा पोस्ट पे, ठीक है, ध्यान रखना। तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सर आप इस चैनल पे नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना। और दोस्तों ध्यान रखना, अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको मिलेगा Telegram चैनल पे, Telegram ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि किस वाद में उच्चतम न्यायालय में कह रहा है कि यह व्यवस्था दी गई कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है, किस यहाँ पे वाद में, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, ये केशवानंद भारती वाद, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट होगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है, कौन सा एक समिति है जो राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है, तो याद रखना ये राज मन्नार समिति हो जाएगा, ये आपका राज्य के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका रॉन्ग हो जाएगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि भारतीय संविधान में किस आधार पर कह रहे कि अल्पसंख्यकों को यहाँ पे निर्धारण किया गया है, अल्पसंख्यकों का कह रहा है कि निर्धारण किस आधार पे किया गया है संविधान में, याद रखना इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, भाषाई और धार्मिक आधार पे, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को कह रहा है कि मूल अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बनाया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संपत्ति के अधिकार से क्वेश्चन पूछ रहा है अभी, ठीक है, याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, ये बी हो जाएगा, चौबीसवां चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, ठीक है, ध्यान रखना इसके तहत दोस्तों जो है संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार में से हटा के विधिक अधिकार या कभी-कभी कानूनी अधिकार रहता है, याद रखना, यानी कि बना दिया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि किसी राज्य में कह रहा है कि अधिकतम कितने समावधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रह सकता है, किसी भी राज्य में अधिकतम यहाँ पे है यानी कि मैक्सिमम जो है कितने समय तक राष्ट्रपति शासन वहां पे लागू रह सकता है, याद रखना इसका राइट आंसर तीन वर्ष होगा, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके राष्ट्रपति किसी मामले में सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकता है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में? यानी कि राष्ट्रपति जो है कोई मामला में अगर सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकता है, ये किस अनुच्छेद के तहत ले सकता है? याद रखना ये अनुच्छेद 143 के तहत, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके किसी राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है? देखिए पंचायत का जो निर्वाचन होता है याद रखना ये राज्य के दोस्तों जो है आपका निर्वाचन आयोग के द्वारा कराया जाता है, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखना। और निर्वाचन आयोग अगर पूछे कितने अनुच्छेद में है तो याद रखना 324 में है। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कह रहा है कि संघ सूची का कौन विषय नहीं है, संघ सूची का यहाँ पे विषय कौन सा नहीं है? तो ये आपका पुलिस दोस्तों जो आपका संघ सूची का विषय नहीं है, ऑप्शन सी आपका रॉन्ग हो जाएगा। और दोस्तों भारतीय रक्षा, रेल एवं राष्ट्रीय राजमार्ग और जनगणना ये सब किसका है? तो ये संघ सूची का विषय है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल में कह रहा है कि किसे नवाब कह रहा है कि किसके किसे नवाब के दरबार में अंग्रेजी रेजिमेंट नियुक्त किया गया था? तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा आपका, लियोक आपका जो है आपका यहाँ पे एस्क्राफ्टन हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा, यहाँ पे क्या है अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा किस पेशवा के काल में समाप्त कर दिया? याद रखना इस राइट आंसर क्या होगा, बाजीराव द्वितीय। ये क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूजन होता है, इसको अच्छे से आप याद रखेंगे, ठीक है, इसका राइट आंसर यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को कह रहा है कि मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों की रिक्तियां यहाँ पे प्रदान की गई, कौन सा अधिनियम के तहत? याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, डी हो जाएगा, 1786 का अधिनियम, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यह सूची दिया है आपको यहाँ पे मिलान करना है, ठीक है, एक साइड आपका जो है क्या दिया है, एक साइड आपका संस्था दिया है और दूसरे साइड आपका दिया है संस्थापक कौन है, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है कि depress class mission society, depress class mission society का जो दोस्तों यहाँ पे स्थापक हो जाएगा तो याद रखना ये बी आर सिंधी हो जाएगा, यानी कि ए का दो हो जाएगा, ठीक है। All India depressed class association, यहाँ पे क्या है ऑल इंडिया है, तो ऑल इंडिया का दोस्तों आपका जो है क्या हो जाएगा, डी का यहाँ के दो, बी का चार हो जाएगा, यानी कि महात्मा गांधी, ये बी का महात्मा गांधी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है the all India depressed class federation, तो इसका दोस्तों जो स्थापना किया था सी का क्या हो जाएगा, एक नंबर हो जाएगा, यानी कि आपका भीमराव अंबेडकर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है सत्यशोधक समाज, तो सत्यशोधक समाज सभी लोग जानते हैं, इसका क्या होगा ज्योतिबा फुले। इसका जो राइट आंसर आपका है बारह का, ये आपका डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904, ध्यान रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा Thomas Raleigh, sir Thomas Raleigh हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, करे कि न लगान, क्या यहाँ पे न लगान न टैक्स अभियान सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कांग्रेस ने कहाँ चलाया था? न लगान और न टैक्स अभियान, याद रखना इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ये संयुक्त प्रांत से चलाया था, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहे कि मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग के विरोध में कह रहा है कि किसे अपनी गोली का शिकार बनाया था? कौन? मंगल पांडे ने। तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा आपका जो है यहाँ पे सर्जेंट आपका ह्यूरस हो जाएगा, ठीक है, हुइरसन। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और ध्यान रखना मंगल पांडे किससे रिलेटेड है, याद रखना ये अठारह सौ सत्तावन के क्रांति जो हुआ था उसके मुख्य नेता के रूप में ये उभरा था, ठीक है। ध्यान रखना दोस्तों जो आपका ये फांसी पे चढ़ने वाले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के तहत ये पहले व्यक्ति थे, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखेंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दोस्तों दस मई को शुरू हुआ था मेरठ से, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कि निम्नलिखित में से किसकी रचना हर्ष नहीं की थी? हर्ष के द्वारा कौन से यहाँ पे रचना नहीं किया गया है? याद रखना इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, बी हो जाएगा। ये हर्ष चरित, हर्ष चरित दोस्तों आपका है हर्ष के द्वारा नहीं लिखा गया, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कर के भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम तुर्क मुसलमान कौन था? भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम तुर्की मुसलमान पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर सुबुक्तगीन, क्या होगा ये सुबुक्तगीन हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से बी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे दिया चचनामा, क्या यहाँ पे चचनामा अली अहमद द्वारा अरबी भाषा में लिखित एक प्रमुख ग्रंथ है, ठीक है, जिसमें कह रहा है कि मुख्य रूप से वर्णन किया गया है, यानी कि चचनामा में कह रहा है कि प्रमुख यहाँ पे दोस्तों जो ग्रंथ है ये इसमें दोस्तों वर्णन किस चीज़ का किया गया है, याद रखना इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, अरबों द्वारा सिंध का विजय का वर्णन है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट पे देखेंगे क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि मजरुल हक, क्या यहाँ पे मजहरुल हक ने कह रहा है कि द आपका मदरलैंड, क्या यहाँ पे द मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया था किसके दौरान? याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा आपका, असहयोग आंदोलन के दौरान, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। डेली यहाँ पे दोस्तों हम लोग चार बजे इवनिंग में bihar ssc का सेट लगाते हैं, ठीक है। ध्यान रखना ये एडुटेरिया प्रकाशन का सेट है, वॉल्यूम वन है, और यहाँ पे आज हम लोग देख रहे हैं सेट नंबर ग्यारह, ठीक है। इससे पहले दोस्तों ध्यान रखना एक से लेकर दस तक हम लोग रिविजन कर चुके हैं, इसका अलग आपको प्लेलिस्ट बना दिए हैं, जिसने भी रिवीजन नहीं किया है एक से लेकर दस तक जाके फटाफट रिवीजन कीजिए, ठीक है। और उसमें ध्यान रखना किसी भी तरह कोशिश कीजिए इसी वैकेंसी में नौकरी लेने का, ठीक है। बार बार ये मौका नहीं आएगा, बार बार इस चीज़ को आपको बोल रहे हैं, ठीक है। किसी भी तरह ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए और इसी वैकेंसी में नौकरी लीजिए और अच्छा स्कोर करना पड़ेगा तभी जाके नौकरी होगा, ठीक है, ध्यान रखने इसको।
नेक्स्ट पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि सातवाहन वंश का रहा है कि किस शासक के सिक्का पर जहाज का चित्र बनवाया था। सातवाहन वंश के किस शासक ने, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा आपका 20 का यहाँ से ए हो जाएगा, ये आपका जो है यज्ञ श्री सतकर्णी, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। कभी कभी डायरेक्ट आपको सतकर्णी यहाँ पे दे देगा। नेक्स्ट पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे 21 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, यहाँ पे दिया है सुमेलित करना है, ठीक है। यहाँ पे एक साइड खनन क्षेत्र दिया है, एक साइड यहाँ पे खनिज का खनिज का संपदा दिया है। तो यहाँ पे देखेंगे क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए क्या है, आ, काला हांडी, काला हांडी में दोस्तों आपका किस चीज़ का ज़्यादा होता है उत्पादन, तो यहाँ पे देखेंगे काला हांडी में आपका बॉक्साइड हो जाएगा, ठीक है। जावर, जावर में आपका क्या होता है ज़्यादातर, याद रखना जास्ता और सीसा, ठीक है। कोलार, कोलार में क्या होता है ज़्यादातर, तो याद रखना सोना होता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या है, उसके बाद यहाँ पे आपका मोसाबनी है, मोसाबनी यहाँ पे तांबा, याद रखना 21 का यहाँ से राइट आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन कह रहा है कि मानव भूगोल का जन्मदाता है। देखिए मानव भूगोल है तो याद रखना मानव भूगोल का जन्मदाता आपका कौन हो जाएगा, तो ये आपका डी हो जाएगा, ठीक है, फ्रेडरिक रेटजेल। याद रखना दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा क्योंकि कंफ्यूजन क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि अधोलिखित, क्या यहाँ पे अधोलिखित महासागर में से किसमें कह रहा है कि तट रेखा नहीं है, किसमें यहाँ पे तट रेखा नहीं है, तो तेईस का राइट आंसर ये बी हो जाएगा, सारगेसो सागर, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि किस चट्टान में जीवाश्म पाए जाते हैं, किस चट्टान में जीवाश्म पाए जाते हैं, यहाँ पे राइट आंसर याद रखना ये बी हो जाएगा, अवसादी चट्टान। क्या होगा ये अवसादी चट्टान, ऑप्शन बी यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि काजीरंगा, क्या यहाँ पे काजीरंगा नेशनल पार्क स्थित है। काजीरंगा नेशनल पार्क दोस्तों कहाँ स्थित है, तो याद रखना ये असम में, कहाँ पे, असम में, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी कह रहा है कि भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, कौन सी रेखा है, भूमध्य रेखा है, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, ये जायरे नदी, क्या होगा ये जायरे नदी, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि कौन सी नदी कश्मीर घाटी से बहती है, कौन सी नदी यहाँ पे कह रहा है कि कश्मीर घाटी से होकर बहती है, याद रखना इसका राइट आंसर झेलम हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा नहर है जो आपका प्रशांत और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब यह है, ध्यान रखना। तो कौन सा एक नहर है दोस्तों जो आपका प्रशांत और अटलांटिक महासागर दोनों को जोड़ती है आपस में, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर याद रखना पानामा हो जाएगा, ठीक है, पानामा नहर, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और सुएज नहर सभी को पता है लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। नेक्स्ट में देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक संस्था विदेशी वाणिज्यिक उधारी को नियमित करती है, यहाँ पे क्या है विदेशी वाणिज्यिक उधारी को नियमित करती है, याद रखना इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहे कि भारत में सेवा कर, क्या यहाँ पे भारत में सेवा कर किसकी सिफारिश पर ये लागू हुआ था, किसकी समिति पे, कौन सी समिति पे। ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो रहा है, पहले भी हम लोग सेट में ये देख चुके हैं। तो आपको बार बार बोल रहे हैं जो क्वेश्चन आप पहले लगा चुके हैं या पहले देख चुके कहीं भी, कोशिश कीजिए कि वो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही हो, तभी जाके आपका स्कोर बढ़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। और इस टाइप के क्वेश्चन को आप लिखिए, जो क्वेश्चन कन्फ्यूजन होता है या जो क्वेश्चन हार्ड लग रहा है या जो क्वेश्चन नया लग रहा है, इन क्वेश्चन को आप लिखिए कॉपी में। इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जब नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन पूछेगा तो आपको कन्फ्यूजन और दिक्कत नहीं होगा। इसको आप समझिए अच्छे से और लिखिए कॉपी में, तभी जाके स्कोर बढ़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों कौन सा समिति हो जाएगा आपका तीस का, तो याद रखना ये आपका राजा राज जे चलैया समिति, ठीक है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, करके विकास के मानवीय पक्ष पर निम्नलिखित में से किस एक ने सबसे पहले ध्यान केंद्रित किया था। विकास का मानवीय पक्ष है, तो याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। बंधुआ मजदूर अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? बंधुआ मजदूर अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसका राइट आंसर याद रखना ये उन्नीस सौ छिहत्तर, क्या होगा ये उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे निर्धनता के लिए उत्तरदायी नहीं है। ऑप्शन में बताना है कि कौन यहाँ पे एक ऑप्शन है जो निर्धनता के लिए एक उत्तरदायी नहीं है। तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, बढ़ती निवेश दर, क्या होगा ये बढ़ती निवेश दर, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन सी एक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी यहाँ पे गणना करने की विधि नहीं है। जीडीपी गणना करने की एक विधि नहीं है, ऑप्शन में चुनना है, ठीक है। यहाँ पे चौंतीस का राइट आंसर याद रखना, ये आपका ह्रासमान लागत विधि ये आपका नहीं है, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ से याद रखेंगे। और विधि कौन कौन है, तो उत्पाद विधि, आय विधि और व्यय विधि। नेक्स्ट पे देखेंगे क्या पूछ रहा है यहाँ पे दिया है कि आपका नगद आरक्षित अनुपात को कम करने से अर्थव्यवस्था पर कह रहा है कि इसका निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़ेगा। याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा आपका, ये चारों प्रभाव पड़ेगा, ठीक है, यानी कि चारों हो जाएगा। बैंक के पास अधिक तरलता लाभ होगा, उसके बाद यहाँ पे जो अर्थव्यवस्था में निवेश वृद्धि देखने को मिल सकती है, उसके बाद अर्थव्यवस्था में मुद्रा स्फीति दोस्तों यहाँ पे बढ़ सकती है, उसके बाद वास्तविक निवेश दर में गिरावट आ सकती है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके द बिहार हेराल्ड, क्या यहाँ पे द बिहार हेराल्ड समाचार को करे कि किस वर्ष प्रकाशित किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखना इसको भी, ठीक है। इसका राइट आंसर याद रखना अठारह सौ पचहत्तर होगा, क्या होगा ये अठारह सौ पचहत्तर, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कह रहे कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वन प्रतिशत कितना है। बिहार में दोस्तों वन का जो प्रतिशत है कितना है, बहुत ही कम है, ये सात पॉइंट चौरासी प्रतिशत, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट जगह। और दोस्तों ध्यान रखना ये वन स्थिति रिपोर्ट जो है ये प्रत्येक दो वर्ष पे ये आपका रिपोर्ट घोषित होता है, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कह रहे कि शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश कौन सा है? शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश यहाँ पे पूछ रहा है। याद रखना इसका राइट आंसर आयरलैंड हो जाएगा। क्या होगा ये? आयरलैंड। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कह रहे कि हाल के दिनों में चर्चा में रहा आपका हॉलमार्क यूनिक आपका जो है यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन यानी कि H U I D number का रहा है कि कुल कितने अंक का होता है इसमें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर याद रखना, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ये छः डिजिट का होता है, कितना? छः डिजिट का। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कह रहे कि प्रति वर्ष विश्व सतत परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? प्रति वर्ष विश्व सतत परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ये 26 नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कह रहे कि अंतर्राष्ट्रीय आपका जो है बौद्धिक संपदा सूचकांक, दोस्तों ध्यान रखना इंडेक्स से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा सूचकांक से, ठीक है। इसको आप अच्छे से याद रखना, इसका एक कंप्लीट वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। लिंक आपका जो दोस्तों यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, जरूर उसको आप जाके रिवीजन कर लेना, ठीक है। उसमें अच्छे से बताया गया, आपका टॉप थ्री देश बताए हैं, उसके बाद आपका लास्ट भी बताए हैं और वो जारी कौन करता है वो भी बताए, ठीक है, डिटेल के साथ आप जाके उस वीडियो को जरूर देख लेना, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन एक दो बनता है, ठीक है। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? याद रखना ये बयालीसवां स्थान हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि शेपिंग, यहाँ पे shaping a future of rights, shaping a future of यहाँ पे राइट्स विषय के साथ कौन सा दिवस 2023 में मनाया गया है? कौन सा दिवस मनाया गया है? तो याद रखना ये आपका जो है ये विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, ठीक है। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहे कि ऑपरेशन मेघ चक्र, क्या यहाँ पे ऑपरेशन मेघ चक्र निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया गया है? ऑपरेशन मेघ चक्र है, याद रखना इसका राइट आंसर सीबीआई हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कर कि बजट आपका 2023-24 के तहत कह रहा है कि शिक्षा पर कितना व्यय करने की योजना बनाई गई, ठीक है। शिक्षा पर यहाँ पे पूछ रहा है बजट के बारे में 23-24 का, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर बी हो जाएगा आपका। यहाँ पे कितना होगा आपका, यहाँ पे एक लाख बारह हजार आठ सौ निन्यानवे करोड़, ठीक है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कर के टाइम पत्रिका, क्या यहाँ पे टाइम पत्रिका सूची आपका जो है 2023 के तहत किस अभिनेता को शामिल किया गया है टाइम पत्रिका की सूची में? याद रखना इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, शाहरुख खान को। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कर के हाल ही में कर कि तारिक आपका जो है फतेह, यहाँ पे तारिक फतेह का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तारिक फतेह का दोस्तों आपका संबंध जो है याद रखना लेखक था ये, ठीक है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा यहाँ पे कूनो राष्ट्रीय उद्यान, क्या यहाँ पे कूनो राष्ट्रीय उद्यान में कितने दक्षिण अफ्रीकी चीताओं को लाए जाने की योजना बनाई गई है? कूनो राष्ट्रीय उद्यान में कितने चीता को लाने की योजना बनाई जा रही है? याद रखना इसका राइट आंसर बारह हो जाएगा। कितना? बारह। ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन, याद रखना इसका राइट आंसर नई दिल्ली होगा। क्या होगा ये? नई दिल्ली। ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहा है कि प्रसिद्ध पुस्तक है आपका यहाँ पे कथकली डांस थिएटर, क्या यहाँ पे कथकली डांस थिएटर पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों ध्यान रखना पुस्तक से अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि लेखक से, ठीक है, अच्छे से इसको याद रखना। जब हम लोग खान सर के प्रीवियस ईयर का दोस्तों जो है मॉडल सेट देख रहे थे उसमें देखे थे हर सीट में आपका आठ से दस क्वेश्चन पुस्तक से लेखक से पूछा गया। इसको अच्छे से कवर करना, आपका बहुत ही जल्दी इसका क्लास भी एक अलग से दे देंगे, ठीक है, ध्यान रखना। कथकली डांस थिएटर पुस्तक के लेखक याद रखना, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, के के गोपाल कृष्णन, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करके मंगलयान टू, क्या यहाँ पे मंगलयान टू किस वर्ष तक प्रक्षेपित करने का लक्ष्य रखा गया है? याद रखना ये 2024 में, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करें कि ज्योति तीव्रता, क्या यहाँ पे ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक क्या होता है? ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडला, क्या होगा ये कैंडला हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है कारक निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे कारक रक्त जमाव के लिए आवश्यक है? रक्त के जमाव के लिए आवश्यक है, याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, विटामिन के के कैल्शियम तथा फाइब्रोजोनिक आपका प्रोटीन, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से याद रखेंगे। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना। और दोस्तों ध्यान रखना डेली यहाँ पे हम लोग चार बजे इवनिंग में BSSC का सेट लगाते हैं, ठीक है। अब तक दोस्तों ध्यान रखना हम लोग खान सर के पूरे सेट का रिविजन कर चुके हैं, ज्ञान बिंदु सर के पूरे सेट का रिवीजन कर चुके हैं और प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू इनका पूरा रिवीजन कर चुके हैं। इन सभी का दोस्तों अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिए हैं, जिसने भी रिवीजन नहीं किया जाके फटाफट रिवीजन कीजिए, ठीक है, और कोशिश कीजिए इसी वैकेंसी में नौकरी लेने का, ठीक है। बार बार ये मौका नहीं आएगा, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना हुआ और अच्छे से आपको रिविजन करना पड़ेगा, अच्छे से आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी जाके इस वैकेंसी में नौकरी होगा, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अच्छा स्कोर यहाँ पे आपको करना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट पे देखिए क्या पूछ रहा है, कि किस रोग में तांबा ऊतकों में जमा हो जाता है? तांबा ऊतकों में जमा हो जाता है, याद रखना ये बहुत ही प्रचलित क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर विल्सन रोग हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कि निम्नलिखित में से किस तरंग को यहाँ पे ऊष्मा तरंग भी कहते हैं, ऊष्मा तरंग भी कहते हैं, तो याद रखना इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, इंफ्रारेड आपका किरणें हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट अब देखेंगे क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके नींबू में लिटिल लीफ, क्या यहाँ पे लिटिल लीफ रोग किसके कमी के कारण होता है? याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर तांबा हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति यहाँ पे पूछ रहा है कैसी होती है। तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की जो गति होती है याद रखना ये आपका आवधिक होती है, ठीक है, यानी कि पीरियोडिक। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि वह घटना जिसके बाद कह रहा है कि यहाँ पे किसी सतह पर पड़ने वाले आपतित प्रकाश को यहाँ पे जो है वापस उसी माध्यम में भेज देता है, क्या कहलाता है? यानी कि अगर आता है सेम उसी माध्यम में चला जाता है वापस, इस घटना को क्या कहते हैं? याद रखना ये परावर्तन, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहा है कि आहार नाल से कह रहा है कि अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? क्या यहाँ पे वसा के पाचन में कह रहा है कि प्रमुख जो है भूमिका निभाता है। याद रखना इसका राइट आंसर दोस्तों क्या होगा, बी हो जाएगा, पित्तरस और यहाँ पे अग्नाशयी रस हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहा है कि पृथ्वी के किस बिंदु पर गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है? कौन सा बिंदु पर है पृथ्वी का जहां पर दोस्तों गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है? ध्यान रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा। पृथ्वी के केंद्र पे दोस्तों गुरुत्वाकर्षण क्या होता है, जीरो हो जाता है, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि यहाँ पे कि सिनेस्पीस, क्या यहाँ पे सिनेस्पीसिस यहाँ पे अर्धसूत्री विभाजन किस अवस्था में होता है? तो ये कौन सी अवस्था में होता है, याद रखना ये सी हो जाएगा, जैको आपका टीन, ऑप्शन ए यहाँ सी यहाँ से राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट अब क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के जनक कौन थे? DNA finger printing important question रहेगा, इसको आप लिख लेना, ठीक है। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के लेखक दोस्तों याद रखना कौन हो जाएगा, तो ये आपका ए हो जाएगा, एलेक जेफरीस। क्या होगा ये, एलेक जेफरीस, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे कह रहा है कि पर्ल एस, क्या यहाँ पे पर्ल एस कहा जाता है? पर्ल एस दोस्तों जो कहा जाता है याद रखना के टू सी ओ थ्री को, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ से याद रखना। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि एक लीटर पानी को कह रहा है कि चार डिग्री से जीरो डिग्री तक यहाँ पे ठंडा करने पर इसका आयतन क्या होगा? तो इसका आयतन दोस्तों याद रखना बढ़ेगा, क्या होगा ये बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि वॉशिंग सोडा के एक अणु में जल के कितने अणु यहाँ पे होते हैं? वॉशिंग सोडा के एक अणु में जल के कितने अणु होते हैं? याद रखना इसका राइट आंसर दस हो जाएगा, कितना दस, ऑप्शन डी यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि कपूर और अमोनिया कह रहा है कि अमोनियम क्लोराइड के संदर्भ में सही कथन का चयन करें। कपूर और अमोनियम क्लोराइड है, याद रखना दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, दोनों ऊर्ध्वापातन से गुजरता है, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ऊर्ध्वापातन क्या होता है आपका, ठोस से डायरेक्ट आपका गैस में बदल जाता है। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, करके निम्नलिखित में से किस धातु को मोम में रखा जाता है? कौन सी चीज में, मोम में रखा जाता है? तो याद रखना इसका राइट आंसर दोस्तों आपका लिथियम हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहा है कि पुनर्जनन, क्या यहाँ पे पुनर्जनन की शक्ति यानी कि पावर ऑफ रीजनरेशन सबसे कम होता है किसमें, सबसे कम यहाँ पे पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, मस्तिष्क की यहाँ पे जो है कोशिकाओं का, ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि पौधे में ऑक्सीजन हार्मोन की भूमिका क्या है। पौधे में जो ऑक्सीजन हार्मोन होता है इसका भूमिका उसमें क्या है, तो इसका भूमिका दोस्तों आपका याद रखना है ये कोशिका विभाजन और बढ़ाव करता है, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि फूल का कौन सा भाग विकसित होकर फल बनता है। फूल का कौन सा भाग है जो विकसित होकर फल बनता है, तो याद रखना इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, अंडाशय। क्या होगा, अंडाशय, ओवरी, ऑप्शन सी यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहे कि मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र में कितने अंग होते हैं। उत्सर्जन तंत्र यहाँ पे, ठीक है, याद रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। सत्तर का राइट आंसर याद रखना चार होता है, कितना, चार, ऑप्शन ए यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है कि ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में उपयोगी पदार्थ बताना है। ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में उपयोगी पदार्थ कौन सा होता है, याद रखना ये बी हो जाएगा, सूखा आपका जो है भूजा, आपका सूखा बूझा हुआ चूना और क्लोरीन, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि आयनिक बंध के निर्माण के दौरान कह रहा है कि परमाणु कह रहा है कि एक दूसरे से जो यहाँ पे स्थानांतरण होता है किसके माध्यम से, याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कार्बन का अपर रूप नहीं है, कार्बन का एक अपर रूप नहीं है, याद रखेंगे इसका राइट आंसर फ्लोरीन, ठीक है, फ्लोरीन के अलावा दोस्तों आपका कार्बन का ये सब अपर रूप है अपवाद में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि समांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का प्रभावी प्रतिरोध कितना होता है। देखिए समांतर प्रतिरोध है, ठीक है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा, व्यक्तिगत प्रतिरोध से कम होता है, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि कार्य को किस सूत्र के द्वारा व्यक्त किया जाता है, यानी कि डब्ल्यू बराबर आपसे आपका जो है फार्मूला पूछ रहा है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होता है, डब्ल्यू बराबर आपका जो है क्या होता है, एफ और आपका एस होता है, एफ एस यानी कि आपका बल गुना विस्थापन, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका मैथ और रीजनिंग है, मैथ और रीजनिंग आप लोग पीडीएफ लेके बनाएंगे, ठीक है, पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा, Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, पीडीएफ में आपको पूरा सॉल्यूशन के साथ मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखना। ये था दोस्तों आपका जो है एडुटेरिया प्रकाशन का जो हम लोग सेट नंबर आपका ग्यारह लगा रहे थे, ये आपका था, ठीक है। I hope ये सेशन आपको अच्छा लगा, और अच्छा लगा तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना, और ये सेशन को आप लाइक जरूर कर देना। तो चलिए सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट में। जय हिंद।